हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका नीट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज में पार्ट फाइव में इलेक्ट्रोस्टैटिक हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे। और हमारा आज का मेन फोकस होगा बच्चे क्वेश्चन बेस्ड ऑन कैपेसिटर्स। शुरू करते हैं हम यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, हमारे पास में हमको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करना है ए और बी के बीच में। आप क्वेश्चन को पॉज करके पढ़ सकते हो। Equivalent capacitance between A and B हमें फाइंड करना है, ओके। और हमारे पास कुछ गिवन कंडीशन है, उसका हमें यूज़ करना है। देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आता है ऑलवेज यूज मेथड, वो कॉमन पोटेंशियल यहाँ पे इस्तेमाल करिए। देखिए हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि जो हमारा बी वाला प्लेट है इसके वोल्टेज को मैं वी वन मान सकता हूँ, और जो ए वाला प्लेट है इसके वोल्टेज को मैं वी टू मान सकता हूँ। अब अगर ये वी वन वोल्टेज है तो यहाँ पे हमारे पास में भी वी वन हो जाएगा, क्योंकि सेम से कनेक्ट कनेक्टेड है हमारे पास में, फर्स्ट प्लेट से कनेक्टेड है ये, ठीक है। उसके बाद इसको मैंने मान लिया वी थ्री, ये भी हमारे पास में क्या हो जाएगा वी थ्री, क्योंकि ये दोनों कनेक्टेड है। फिर हमारा ये वाला प्लेट बचा, इसको मैं क्या बोल लूँगा, इसको मैं वी फोर बोल लूँगा, ठीक है। अब हम इसको, इसका पहले एक डायग्राम बनाते हैं। चल क्या रहा है यहाँ पे, देखिए चल ये रहा है यहाँ पे कि ध्यान से देखना, यहाँ से हमारे पास में है एक प्लेट वी वन, देखो इस पॉइंट को मैंने मान लिया वी वन, और यहाँ पे एक पॉइंट को मैंने मान लिया है वी थ्री, ओके। देखिए एक हमारा वी वन है, और आप देख सकते हो यहाँ पे कि वी वन में और वी फोर के बीच में हमारे पास में आप देख सकते हो एक प्लेट लगा हुआ है, है ना, वी वन वी फोर के बीच में लगा हुआ है। फिर हमारा एक वी वन वी थ्री भी है, आप देख सकते हो यहाँ पे V one V three, can see that V one V three. तो चलिए वी वन और वी थ्री के बीच में एक प्लेट हम यहाँ पे लगा देते हैं, वी वन एंड वी थ्री के बीच में एक हमारा प्लेट हमने लगा दिया। उसके बाद हमारे पास में क्या कि वी वन और वी फोर भी है, तो यहाँ से एक, एक प्लेट आया, फिर एक प्लेट ये वाला आ गया, इसको हम बोलेंगे वी वन, इसको बोलेंगे हम वी फोर. और उसके बाद हमारे पास में क्या है कि वी फोर जो है वो फिर से वी थ्री से कनेक्टेड है, आप देख सकते हो वी फोर ये रहा और वी थ्री ये रहा, इनके बीच में एक, एक कैपेसिटर बन रहा है, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में वी फोर रहा और फिर एक प्लेट को हमने वी थ्री बोल दिया और इसको हमने यहाँ पे ज्वाइन कर दिया, ठीक है। उसके बाद उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद आप जरा ध्यान से देखिए ए वाला जो पॉइंट है जहाँ पे मैंने वोल्टेज को वी टू लिखा हुआ है, तो वी टू और वी थ्री के बीच में भी एक हमारे पास में सिस्टम में दिख रहा है V two and V three, ठीक है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे एक वी थ्री वाला प्लेट रह जाएगा क्योंकि ये वाला वोल्टेज वी थ्री हमारा, और फिर हमारे पास में वी टू वाला वोल्टेज आ जाएगा यहाँ, जो पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, ए बोलेंगे। और उसके बाद वी वन और वी वन और वी टू के बीच में भी एक कैपेसिटर है, आप देख सकते हो वी वन एंड वी टू, ये रहा वी वन, ये रहा वी टू, ये रहा वी वन वाला प्लेट और इधर से हमारा वी टू वाला प्लेट आएगा जो पॉइंट ए से आएगा, और ये बन गया एक और कैपेसिटर। और सबकी वैल्यू सेम ही है, हम देख सकते हैं, बस एक वी थ्री और वी फोर जो है इसके बीच का जो गैप है वो टू डी है, और गैप को टू डी करने से कैपेसिटेंस हाफ हो जाएगा, बाकी सबके बीच का गैप जो हमारा वो ऑलमोस्ट डी ही है, सेम टू सेम गैप है, D and D and D. तो इस तरीके से हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबको हम यहाँ पे कैपेसिटेंस को सी मान लेंगे, बस वी फोर वी थ्री वाले को हम क्या मान लेंगे, सी बाई टू मान लेंगे, ओके। चलिए इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं, तो ये कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बन जाएगा हमारे पास में।
देखिए ऊपर में कैपेसिटेंस हमारे पास में सी है, नीचे में एक और सी है, और फिर हमारे पास में है सी बाई टू, क्योंकि ये वी टू और V, sorry V four V three के बीच में है। उसके बाद हमारे पास में वी थ्री और वी टू के बीच में हमारे पास में है, तो ये भी क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो उसके बाद हमारे पास में वी वन और वी टू के बीच में, ये भी हमारे पास में क्या हो जाएगा, ये भी हमारे पास में सी हो जाएगा। अब इन सब का आप देखो सीरीज पैरेलल जो करना है करिए, बट इसको आप सॉल्व कर सकते हो ईजिली, ये कुछ भी नहीं है, just like a walking in the park for you. देखिए सीरीज में हम क्या करें, सीरीज में हम रेसिप्रोकल्स को ऐड करते हैं, इन दोनों को सीरीज में ऐड करेंगे पहली बात तो, ठीक है। तो सीरीज में ऐड करने पे क्या बनेगा हमारे पास में, तो ये बनेगा हमारे पास में C into C by two divide by C plus C by two, which is how much, which is C square by two upon में three C by two. Okay, C से स्क्वायर कट जाएगा और टू से टू कट जाएगा, यानी आंसर क्या आएगा यहाँ पे हमारे पास में सी बाई थ्री आ जाएगा। तो ये हमारे पास में क्या आ गया बेटा, सी बाई थ्री आ गया। उसके बाद आ, उसमें हमारा ये जो सी है ये पैरेलल में है तो ये ऐड हो जाएगा। तो सी बाई थ्री में जब हम सी को ऐड करेंगे, सी बाई थ्री में जब हम सी को ऐड करें तो हमारा आंसर क्या आएगा बेटा, फोर सी बाई थ्री आएगा। And four C by three जो है, मतलब ये पूरा जो कॉम्बिनेशन हमारा फोर सी बाई थ्री है, ये फोर सी बाई थ्री जो है सी से क्या है, सी से सीरीज में है, यानी कि यहाँ पे फिर से हमें लेना पड़ेगा C one into C two upon में C one plus C two series combination के लिए। तो four C by three into C divide by दोनों को ऐड करेंगे हम, तो three C plus four C seven C, तो सेवन सी बाई थ्री आ जाएगा। थ्री से थ्री हमारा कट जाएगा, सी से सी हमारा कट जाएगा, हमारा आंसर क्या आएगा, फोर सी बाई सेवन आएगा। और फोर सी बाई सेवन जो हमारा वो सी के साथ क्या है, पैरेलल में, इसको ऐड कर दीजिए, तो four C by seven plus C करेंगे तो क्या आएगा आंसर बेटा, तो इलेवन सी बाई सेवन आएगा। और जो सी की वैल्यू है वो कितनी है, तो वो हमारे पास में है epsilon naught A by D, epsilon naught A by D. और क्वेश्चन में इसकी वैल्यू में गिवन है कितनी, तो सेवन माइक्रोफेरड, यानी कि सेवन माइक्रोफेरड हम यहाँ पे कर देंगे, सेवन सेवन कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आएगा हमारे पास में, इलेवन माइक्रोफेरड हमारा आंसर आएगा, which is option number, option number B, B is the right answer. देख सकते हो B is the right answer because यहाँ पे हमारे पास में आंसर इलेवन आ रहा है, ठीक है। तो बस ये सर्किट अगर आपको समझ में आ गया ये वाला कैसे बनाए, तो आपके लिए क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। बस आपको method of common potential use करना है, हर एक प्लेट का वोल्टेज मेंशन करो और सर्किट को ड्रॉ करो, और कुछ नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर में। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने स्क्रीन पे यहाँ पे आ रहा है, two parallel plate capacitor capacitance C and two C connected in parallel. आप स्क्रीन को पॉज करिए, क्वेश्चन को रीड करिए। उसको हमने पैरेलल में कनेक्ट करा है, चार्ज करा है हमने एक पोटेंशियल डिफरेंस वी नाम के बैटरी से, फिर हमने बैटरी को हटा दिया है। देखो बैटरी को हटाने से चार्ज कंजर्व हो जाता है, चार्ज कांस्टेंट हो जाता है, यानी initial charge equal to final charge जाता है बेटा हमारे पास। अब हमने क्या करा, उस रीजन में हमने क्या भर दिया है, तो कैपेसिटर सी के बीच में हमने डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट कर दिया है। तो मैं पूछा गया कि common potential difference across the combination क्या हो जाएगा यहाँ पे। तो काफी इजी क्वेश्चन है। देखिए पहले हम यहाँ पे इनिशियल चार्ज निकालेंगे, फिर हम यहाँ पे फाइनल चार्ज निकालेंगे। तो बहुत सिंपल है, इनिशियल चार्ज क्या होगा, एक कैपेसिटर हमारे पास में कितना है, देखिए C one equal to C है and C two equal to कितना हमारे पास में टू सी है। दोनों को इनिशियल में सेम वोल्टेज वी से चार्ज किया तो हमारा क्यू इनिशियल क्या हो जाएगा हमारे पास में, सी वी plus plus two C into V which is two C V, answer three C V हमारे पास में इनिशियल चार्ज आ जाएगा। ठीक है, अब हो, हो क्या रहा है कि हमने क्या करा है कि हमने आ, हमने यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर बोला कि हमने बैटरी को हटा दिया है और बैटरी को हटाने के बाद हमने क्या करा है कि यहाँ पे जो कैपेसिटर सी है उसके बीच में हमने डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को कांस्टेंट वाले एक सब्सटेंस को हमने इंसर्ट कर दिया है। तो अब कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा इन दोनों कैपेसिटर्स के बीच में, क्योंकि हमने इनको पैरेलल में कनेक्ट कर रखा है। ठीक है, देखिए ऑब्वियस सी बात है कि अब वोल्टेज कुछ चेंज होगा, तो लेट से वोल्टेज हमारा we dash हो गया, अब नया वोल्टेज, ठीक है, कैपेसिटेंस सेम टू सेम है, सी वन अब भी सी है, सी टू हमारा अभी भी कितना है टू सी है, लेकिन वोल्टेज हमारा कितना हो गया, तो वोल्टेज हमारा लेट से we dash हो गया। तो अब चार्ज की, अब अब जो सी वन है वो के सी हो गया है क्योंकि हमने डायलेक्ट्रिक इंसर्ट कर दिया है, तो कैपेसिटेंस हमारा के टाइम इंक्रीज कर जाएगा। तो यानी अब जो फाइनल चार्ज होगा वो क्या होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कैपेसिटेंस इंटू वोल्टेज मतलब K C into V dash plus two C into V dash. अब यहाँ से आप क्या कर सकते हो, तो के प्लस टू रहने तो बाहर कॉमन क्या आएगा बेटा, C into V dash common आ जाएगा। अब ये जो इनिशियल चार्ज है किसके बराबर होगा, इसके बराबर होगा, दोनों की इक्वेट कर दीजिए, यानी कि three C V equal to K plus two into C V dash, C से सी हमारा कैंसिल हो जाता है और we dash की वैल्यू कितनी आती है यहाँ से हमारे पास में, तो इसकी वैल्यू आती है बच्चे थ्री अपॉन में K plus two and which voltage which is the right answer, three V upon में K plus two, and you can see the option, option is option number D, option number D is the right answer, three V upon में के प्लस टू। ओके, तो हमने चार्ज को चार्ज को कंजर्व करा। कंसेप्ट ये है कि जब बैटरी को हम रिमूव कर देते हैं तो चार्ज हमारा क्या होता है, चार्ज हमारा कांस्टेंट हो जाता है, चाहे डाइलेक्ट्रिक इंसर्ट करो चाहे डाइलेक्ट्रिक इंसर्ट ना करो। नेक्स्ट क्वेश्चन के अनचार्ज्ड पैरेलल प्लेट कैपेसिटर हमारे पास में है जिसके पास डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, उसको हमने कनेक्ट कर दिया similar air air cored parallel plate capacitor, similar capacitor मतलब दोनों उसके अंदर पहले वाले के अंदर डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, दूसरे वाले में सिर्फ एयर रखा हुआ है, और वहां पे जो पोटेंशियल है वो हमारा we not है। तो हमें पूछा गया है कि the two share the charge and the common potential becomes V, the dielectric constant K is what. जो पहला कैपेसिटर हमारा वो अनचार्ज्ड, आप क्वेश्चन को पढ़ सकते पढ़ सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ साफ साफ है अनचार्ज्ड, कांस्टेंट उसका के है, वहाँ पे कैपेसिटेंस की कैपेसिटेंस को हम सी मान लेंगे। यहाँ पे सेकंड वाले में एयर कोर है और सेकंड वाले का पोटेंशियल कितना है we not है। फिर से हम सेम कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, यहाँ पे देखिए मेथड ऑफ कॉमन पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। यहाँ पे सी वन की वैल्यू कितनी है, तो हमारे पास है सी वन हमारा के सी है, सी टू हमारे पास में कितना है सी है, क्योंकि उसमें कैपेसिटी डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट नहीं है। आ, इसका we to कितना है, तो इसका we to we not है, लेकिन इसका जो we one है कितना है वो जीरो है। ठीक है, अब हमने दोनों को मर्ज कर दिया, तो मर्ज करने पे जो कॉमन वोल्टेज होता है वो क्या, उसका फॉर्मूला क्या होता है, V equal to C one V one plus C two V two divide by C one plus C two. हमारा सी वन we one क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, सी टू we to हमारा क्या हो जाएगा बेटा, सी इंटू we not हो जाएगा, divide by C one plus C two करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास में, K plus one into C आएगा।
इस सी से वाला सी हमारा कैंसिल हो जाएगा, यानी कि यहाँ से हमारे पास में v equal to आएगा V naught divide by K plus one. हमसे k की वैल्यू पूछी गई है, तो यहाँ से हमारे पास में k plus one कितना आएगा, V naught divide by V आ जाएगा। और यहाँ से हमारे पास में k की वैल्यू कितनी आएगी बताइए, तो V naught divide by V minus one, and that is the option number, that is the option number A is the answer, V naught divide by V minus. Okay, तो इस तरीके से हम क्वेश्चन का आंसर को सॉल्व कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं हम। यहाँ पे नीट में आ चुका है क्वेश्चन कि दो माइक्रोफैराड का कैपेसिटर हमारे पास में, जो डायग्राम में दिखा रखा है हमको, वी वोल्ट की बैटरी से उसको हम चार्ज कर रहे हैं। अब स्विच को जो है, स्विच को हमने यहाँ पे शिफ्ट कर दिया पोजीशन टू के ऊपर में। तो हमसे यहाँ पे पूछा गया the percentage of its stored energy dissipated, कितना एनर्जी इसका है जो यहाँ पे वेस्ट हो जाएगा, डिसिपिएट हो जाएगा, ये हमसे पूछा गया है। ठीक है, तो देखिए पहले तो हमारा वी जो टू माइक्रोफैराड का कैपेसिटर इसको हमने पहले चार्ज किया। चार्ज करने पे इसमें एनर्जी कितनी आएगी, इसकी एनर्जी होगी U initial equals to, U initial equals to half C V square. क्या होगी, हाफ सी वी स्क्वायर होगी हमारे पास में। Initial energy of the capacitor कितना होगा, हाफ सी वी होगा हमारे पास। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, सी की वैल्यू हमारे पास में टू माइक्रोफैराड है। अब हमने क्या करा, इस स्विच को यहाँ से यहाँ ट्रांसफर कर दिया। अब एक और बात है, एनर्जी आ गई इसके पास, इसके बाद चार्ज कितना आएगा, तो चार्ज इसके पास आएगा बेटा C into V which is two microfarad into V, हमारा we voltage में है, ऑब्वियसली बात है, यानी कि बेसिकली कितना आएगा, टू माइक्रो कूलम आ जाएगा चार्ज हमारे पास, ठीक है, two sorry two V micro coulomb आ जाएगा, two V micro coulomb. Okay, V की वैल्यू में अभी नहीं पता, ठीक है। तो ये हमने चार्ज भी यहाँ पे फाइंड कर लिया है। अब जब हम इसको स्विच को यहाँ से यहाँ ट्रांसफर करेंगे तो हमारा बैटरी तो हट चुका है, बैटरी हटने से चार्ज कंजर्व हो जाता है। अब यानी इस पूरे लूप के अंदर में हमारा ये चार्ज हमेशा सेम रहेगा, कितना, टू we microcoulomb, ये चेंज नहीं होने वाला है, ठीक है। अब इस सिस्टम के अंदर में हमें चार्ज, नेट चार्ज मेरे को पता है, इस सिस्टम का मुझे नेट चार्ज पता है, और इसको हमने वी वोल्ट से चार्ज भी करेगा टू माइक्रोफैराड को। तो एक काम करेंगे हम, इन दोनों को जब हम यहाँ पे कम, एक स्विच से कनेक्ट करेंगे तो ऑब्वियसली बात है जो टू माइक्रोफैराड वाला कैपेसिटर है वो अपना चार्ज देगा, किसको देगा वो चार्ज, एट माइक्रोफैराड को देगा, तब तक देगा जब तक वहाँ पे कॉमन पोटेंशियल अचीव ना हो जाए। तो यहाँ पे कॉमन पोटेंशियल वैल्यू कितनी होगी, उसको हम मान लेते हैं, मान लेते हैं वी वी सी, वी सी कितना होगा हमारे पास में, C one V one plus C two V two divide by C one plus C two. C one हमारे पास में कितना है, सी वन हमारे पास में है टू माइक्रोफैराड, तो टू, एंड we one हमारे पास में कितना है वी, सी टू कितना है हमारे पास में एट माइक्रोफैराड, तो एट ले लेंगे इसको हम, ठीक है। और we to हमारे पास में कितना है, तो वो हमारे पास में जीरो है, वो क्योंकि वो अनचार्ज था। डिवाइड बाय दोनों को हम ऐड करेंगे तो एट प्लस टू कितना हो जाएगा, टेन माइक्रो, माइक्रो माइक्रो कट जाएगा। हमारा आंसर यहाँ पे कितना आएगा, बेसिकली हमारा आंसर आएगा बेटा यहाँ पे we by five, तो V by five is the common potential, ठीक है। और ऊपर से यहाँ पे कॉमन पोटेंशियल का मतलब क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन। जब जब पोटेंशियल सेम हो कॉम्बिनेशन पैरेलल होता है, तो पैरेलल में हम दोनों को ऐड कर देंगे, यानी टू प्लस एट कितना हो जाएगा हमारे पास में, तो वो हो जाएगा हमारे पास बेटा टेन माइक्रोफेरड। यानी कि हमारे पास में सी नेट की वैल्यू कितनी आ चुकी है अब, सी नेट की value two plus ten which is sorry two plus eight which is ten microfarad, ठीक है। और वोल्टेज कितना है हमारे पास में, वी कॉमन, ये हमारे पास में वी बाई फाइव है। तो हम यहाँ पे यू फाइनल निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, half C net into V common का स्क्वायर करेंगे, तो हाफ इंटू टेन माइक्रोफेरड, ठीक है, ten microfarad into V common कितना है हमारा वी बाई फाइव, तो उसका स्क्वायर करेंगे हम यहाँ पे, फाइव टू जा टेन होता है, टू से टू कट जाएगा, हमारा आंसर कितना आएगा, तो वी माइक्रो जूल हमारा आंसर आ जाएगा बेटा, क्योंकि माइक्रो में आंसर है यू फाइनल। अच्छा इनिशियल में कितना था, इनिशियल में तो हमारे पास में आ, सी की वैल्यू कितनी थी यहाँ पे, सी की वैल्यू यहाँ पे टू थी, है ना, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यानी यहाँ पे हमारे पास कितना था, वी स्क्वायर था, ओके, तो वी स्क्वायर था इनिशियली, ओके। यहाँ पे कितना हमारे पास में है, let me let me let me see. अच्छा एक और बात है, यहाँ पे वी सी का स्क्वायर था, तो ये V square by twenty five होता है बेसिकली, तो पाँच से काटने में दो आता है, पाँच से काटने में पाँच आता है, यानी ये आंसर हमारे पास में क्या होता है, वी स्क्वायर बाई फाइव होता। अच्छा वी इनिशियल कितना था हमारे पास में, तो वो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ वी स्क्वायर माइक्रो जूल था, यानी कि कितने का चेंज हुआ है आप देख सकते हो, वन फिफ्थ हो गया है। वन फिफ्थ का मतलब क्या है कि भाई परसेंटेज में पहले सौ था, अब उसका वन फिफ्थ कितना होता है, उसका वन फिफ्थ होता है हमारे पास में ट्वेंटी, तो कितने परसेंट का लॉस हुआ है, लॉस कितने का हुआ है, एट्टी परसेंट का लॉस हुआ है। यानी कि इस क्वेश्चन में जब हम आएंगे तो यहाँ पे पूछा है हमको एनर्जी डिसिपेटेड कितना होगा हमारे पास में, तो हमारा option number D which is eighty percent is the answer. Twenty percent tick मत मार देना, ये हमारा फाइनल एनर्जी है, twenty percent is the final energy. पर पूछा हमसे the percentage of energy dissipated, that is what eighty percent. तो क्या करना है हमको इस क्वेश्चन में, पहले तो इनिशियल एनर्जी निकाल लो हाफ सी वी स्क्वायर से, और जब हम स्विच को दूसरे कनेक्शन पे ले जाएंगे बेटा तो हम क्या करेंगे, पहले कॉमन कॉमन वोल्टेज निकालेंगे, फिर कॉमन एनर्जी निकालेंगे, आ, उसके बाद हम दोनों का रेशियो निकाल के देख लेंगे कितना का लॉस कितने का गेन हुआ है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में आते हैं हम यहाँ पे, the energy required to a charge to charge a parallel plate condenser of plate separation D and plate area of cross section A such that uniform electric field between the plate is E। अब देखो यहाँ पे हमसे बेसिकली एनर्जी पूछा गया कितना होता है कैपेसिटर का चाहिए उसको चार्ज करने के लिए, सभी जानते हैं कि U equal to half C V square होता है, बच्चा बच्चा जानते हैं इस बात, ठीक है। तो हाफ तो हाफ है, सी कितना होता है तो epsilon naught, epsilon naught A by D होता है, एंड we मतलब वोल्टेज कितना होता है तो ई इंटू डी होता है, ई मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड, डी मतलब डिस्टेंस होता है, यानी कि क्या हो जाएगा ये ई स्क्वायर डी स्क्वायर हो जाएगा, डी से कैंसिल हो जाएगा ये, ओके। और हमारे पास में आंसर कितना आएगा तो half epsilon naught capital E square A into D आ जाएगा, that is option number option number B, half epsilon naught capital E square A into D, and that is the answer. यही हमारा एनर्जी रिक्वायर्ड है। बहुत सिंपल क्वेश्चन था और ये भी नीट में आ चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम मूव करते हैं, ये भी देखिए जेईई मेंस में इस साल क्वेश्चन आया, दो हज़ार दो हज़ार चौबीस का क्वेश्चन जेईई मेंस का ये। Identical capacitor have same capacitance C, आप देख सकते हो क्वेश्चन पढ़ सकते हो, सेम कैपेसिटेंस सी है इनके पास में। One of them is charge to potential V, other to potential two V, ठीक है। Negative end of both are connected together, दोनों को हमने कनेक्ट कर दिया यहाँ पे। बस वही हमें कॉमन वोल्टेज निकालना है बेटा, एक का वोल्टेज कितना है वी, एक सी है, दूसरा कितना है टू सी है, दूसरा कितना है सी है, एक का वोल्टेज वी, दूसरे का वोल्टेज कितना है टू वी है, ठीक है। अब जब हम देखो पहले केस में हम नेगेटिव एंड को ज्वाइन कर रहे हैं, ओके, एंड uh, अगले केस में हम क्या कर रहे हैं, when the positive ends are also join together, समझ रहे हो मेरी बात को। जब वो नेगेटिव एंड में ज्वाइन था, ठीक है, जब आपका जो कैपेसिटर था वो सिर्फ नेगेटिव एंड पे ज्वाइन था तब उसकी एनर्जी कितनी होगी, और जब वो पॉजिटिव एंड में ज्वाइन होगा तब उसकी एनर्जी कितनी होगी, ये हमसे पूछा। तब डिक्रीज इन एनर्जी हमको फाइंड करना है कंबाइंड सिस्टम का। तो पहली बात तो यार यहाँ पे देखो क्या है कि नेगेटिव एंड को कनेक्ट कर देते हैं, ये हमारा पॉजिटिव एंड, ये हमारा negative end, plus minus, then हमारे पास में यहाँ माइनस एंड प्लस। इस केस में series combination, okay, series combination का मतलब यहाँ पे हमारे पास में सी नेट की वैल्यू कितनी होगी, सी नेट की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी बेटा सी बाई टू, है ना। और हमारे पास में यहाँ पर आ, इसका इंडिविजुअल एनर्जी निकालो, कितना, हाफ सी वी स्क्वायर कभी निकालेंगे तो एक तो हमारे पास में आएगा हाफ सी वी स्क्वायर, एक हमारे पास में आएगा बेटा half into C into four V square. तो यहाँ पे जब हम टू से इसको कट करेंगे यहाँ पे टू आएगा आंसर, यानी कितना आएगा C V square by two plus C I mean two C V square, यानी आंसर कितना आ जाएगा ये five C V square by two आ जाएगा हमारे पास में क्या, तो इनिशियल एनर्जी। अब जब हम इसके पॉजिटिव एंड को कनेक्ट कर देंगे ना बेटा, तो ये हो जाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन, क्योंकि इसका वोल्टेज जो है कॉमन पहुंच जाएगा। उस केस में हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे निकालेंगे वी कॉमन निकालेंगे, कॉमन वोल्टेज निकालेंगे, जो कितना होगा हमारे पास में, वी कॉमन हमारे पास में होगा बेटा C one V one plus C two V two divide by V one plus V two. C one हमारे पास में सी है, वी वन हमारे पास में वी है, सी टू सी है, वी वन हमारे वी टू हमारे पास में टू वी है, अपॉन में टू सी हो जाएगा, सी से सी हमारा कट जाएगा, आंसर कितना आएगा हमारे पास में थ्री वी बाई टू आएगा। उसके बाद हम यहाँ पे यू फाइनल निकालेंगे, हम कैसे निकालेंगे, तो half into C net, C net कितना होगा हमारे पास में, पैरेलल में दोनों को ऐड कर देते हैं, यानी कि two C into V square, यानी कि इसका स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा बताइए, nine V square by four हो जाएगा, एंड टू से टू हमारे यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो यानी कि यू फाइनल कितना आएगा हमारे पास में बताइए, तो nine by four C V square आएगा। जो पहले कितना था, पहले हमारे पास में था वो five by two C V square, okay. तो इस बात का ध्यान रखिएगा। हमसे पूछा डिक्रीज इन एनर्जी, तो कुछ नहीं करना है हमको, इसको माइनस कर देना है, चलिए माइनस कर देते हैं, इनिशियल माइनस फाइनल करेंगे हम यहाँ पे, इनिशियल माइनस फाइनल करेंगे हम यहाँ पे, यानी क्या होगा five by two C V square minus nine by four C V square, okay.
तो हमारे पास आंसर देखो एलसीएम हमारे पास में फोर ही आएगा, टू और फोर का एलसीएम हमारे पास में फोर ही होता है, तो ten C V square minus nine C V square करेंगे, दैट इज आंसर कितना आएगा हमारे पास बताइए, तो one by four C V square, ये हमारे पास में क्या होगा, डिक्रीज इन एनर्जी होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो जब हमारा नेगेटिव एंड में था तो हमारा सीरीज कॉम्बिनेशन था, जब पॉजिटिव एंड में आया तो हमारे पास में क्या हो गया, पैरेलल कॉम्बिनेशन हो गया, यानी कि option one is the answer, one by four C V square का एनर्जी हमारे यहाँ पे क्या हुआ है, लॉस हुआ है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।